किसान आंदोलन के बीच मोदी सरकार ने गन्ने के दाम में बढ़ोतरी को लेकर एक बड़ा फैसला किया है। अब गन्ने का उचित और लाभकारी मूल्य यानी एफआरपी तीन सौ चालीस रुपये प्रति क्विंटल होगा। यह रेट चीनी सीजन 2024-25 के लिए होगा। पिछले साल तक एफआरपी तीन सौ पंद्रह रुपये प्रति क्विंटल था, यानी किसान आंदोलन और चुनावी सीजन के बीच केंद्र सरकार ने किसानों को रिझाने के लिए पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल का भारी इजाफा किया है। कैबिनेट ने इस बढ़ोतरी को मंजूरी दी है। गन्ने का यह एफआरपी सवा दस फीसदी की चीनी रिकवरी पर मिलेगा। अगर गन्ने में चीनी रिकवरी सवा दस फीसद से ऊपर होगी तो किसानों को प्रत्येक जीरो पॉइंट एक प्रतिशत अंक की बढ़ोतरी के लिए तीन दशमलव तीन दो रुपये यानी कि तीन रुपये बत्तीस पैसे प्रति क्विंटल ज्यादा मिलेंगे। वसूली में जीरो दशमलव एक परसेंट की कमी पर समान राशि की कटौती की जाएगी, जबकि साढ़े नौ फीसद या उससे कम रिकवरी वाली चीनी मिलों के लिए एफआरपी तीन सौ पंद्रह रुपये दस पैसे प्रति क्विंटल तय की गई है। यह गन्ने की ऐतिहासिक कीमत है, जो चालू सीजन 2023-24 के लिए गन्ने की एफआरपी से लगभग आठ फीसद अधिक है। गन्ने की ए टू प्लस एफएल लागत से एक सौ सात फीसद अधिक पर नया एफआरपी गन्ना किसानों की समृद्धि सुनिश्चित करेगा। गौरतलब है कि भारत पहले से ही दुनिया में गन्ने की सबसे ज्यादा कीमत चुका रहा है और इसके बावजूद सरकार भारत के घरेलू उपभोक्ताओं को दुनिया की सबसे सस्ती चीनी सुनिश्चित करा रही है। केंद्र सरकार के इस फैसले से पाँच करोड़ से अधिक गन्ना किसानों और चीनी क्षेत्र से जुड़े लाखों अन्य लोगों को फायदा होने वाला है। Bureau report, market times TV.